श्री शिवाय नमस्तभ्यम दोस्तों, जय माता दी। भगवान शिव जी और माता रानी आपकी हर मनोकामना पूरी करें, इसी कामना के साथ आज का वीडियो हम शुरू करेंगे। दोस्तों, नवरात्रि का व्रत हम सब रखते हैं और नवरात्रि के व्रत में हमें कन्या पूजन जो है वो आवश्यक रूप से करना चाहिए। कन्याएं जो होती हैं वो माता रानी का दूसरा स्वरूप होती हैं, इसलिए जब तक आप कन्या पूजन नहीं करते आपको नवरात्रि व्रत का फल नहीं मिलता है और न ही आपका व्रत संपूर्ण माना जाता है। इसलिए अगर आपने व्रत रखा है तो आप कन्या पूजन, कन्या को भोजन अवश्य कराएं। आज इसी से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आपको देने वाली हूँ कि अगर आप कंजकें बैठाल रहे हैं, कन्या पूजन करवा रहे हैं, तो कितने साल से कितने साल तक की कन्याओं को हमें बुलाना चाहिए, साथ ही साथ कितनी कन्याएं बुलाएं और हमें कन्याओं को क्या उपहार में देना चाहिए जिससे वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएं, प्रसन्न हो जाएं और हमें ढेर सारा आशीर्वाद प्रदान करें। साथ ही साथ आपको ये भी बतलाएंगे कि अगर आप कन्या पूजन करना चाहते तो हैं पर आपको कन्याएं नहीं मिल रही हैं तो उस अवस्था में आप क्या करें, उस स्थिति में आप क्या करें। ऐसा एक कार्य बताऊंगी जिससे आपकी कन्या पूजन जो है वो संपूर्ण भी हो जाएगी, आपको उसका पूर्णतः फल भी प्राप्त हो जाएगा। तो संपूर्ण जानकारी देने वाली हूँ दोस्तों, तो वीडियो को पूरा ध्यान से अंत तक देखिएगा, सुनिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को छोटा सा एक लाइक कर दीजिएगा और अपने ही चैनल को जोर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हमें कितनी कन्याओं को बुलाना चाहिए। ये दोस्तों, आप पाँच, सात, नौ, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन इतनी कन्याओं को बुलाकर जो है वो कन्या पूजन, कन्या भोजन करा सकते हैं। अपने सामर्थ्य के हिसाब से, अपनी स्वेच्छा के हिसाब से अगर आपको और कन्याओं को बुलाना है तो भी आप उनको जोड़ सकते हैं। और अगर इनसे ज़्यादा की संख्या में अगर आ गई है और आपका सामर्थ्य, आपकी स्वेच्छा है तो आप उन्हें कन्या पूजन और कन्या भोजन अवश्य कराएं। ठीक है, तो आप पाँच, सात, नौ, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन इतनी कन्याओं को बुला करके कन्या पूजन और कन्या भोजन करा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि कितने साल से कितने साल तक की कन्याओं को बुलाना चाहिए। माता रानी का दूसरा स्वरूप होती हैं कन्याएं। ठीक है दोस्तों, तो आपको दो साल से लेकर नौ साल तक की कन्याओं को बुलाकर उनका अच्छे से पूजन करना चाहिए और फिर उनको भोजन कराना चाहिए। कन्या पूजन वाले दिन जब आप कन्याओं को अपने घर में बुलाते हैं उन तो अच्छे से उनका स्वागत कीजिए। सबसे पहले आपको कन्याओं के पैर धुलाने हैं। आप चाहे तो किसी पात्र में जो है वो पानी लेकर के अपने हाथों से उनके पैर धुलाएं और फिर अपने आंचल से उनके पैर पोंछें। फिर उनको आपको महावर लगाना है, अगर आप लगाना चाहते हैं तो बहुत सुंदर से महावर लगाएं। फिर आप उनको टीका लगाएं। फिर आप उनके हाथ में रक्षा सूत्र यानी कलावा बांधें, उनको चुनरी उड़ाएं और साथ ही साथ उनकी अगर आप आरती उतारना चाहते हैं तो भी बहुत अच्छी बात है, आप उनकी आरती उतारें, उनको चुनरी उड़ाएं और फिर उनको बाद में जो है वो भोजन कराएं। आते से ही आपको भोजन नहीं कराना है, उनकी थोड़ी सी पूजा करनी है और फिर बाद में आपको उनको भोजन कराना है। तो इस प्रकार से, इस विधि से जो है वो आप कन्या भोजन कर सकते हैं और बाद में आप उनको कन्या भोजन कराएं। अब बात कर लेते हैं कि उनको क्या उपहार दें, क्या गिफ्ट दें जिससे वो बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाएं। देखिए, बच्चे जो हैं वो स्कूल जाते हैं, कन्याएं स्कूल जाती हैं, तो आप उनको स्टेशनरी जैसे पेंसिल बॉक्स, और आजकल बहुत सुंदर सुंदर सी पेंसिल आती हैं तो आप वो दे सकते हैं। आप हेयर बैंड दे सकते हैं, रबर बैंड दे सकते हैं, बहुत सुंदर सुंदर से आते हैं, छोटे छोटे बहुत प्यारे प्यारे पर्स आते हैं, आप उनको वो भी दे सकते हैं। खाने के लिए आप उनको चिप्स वगैरह दे सकते हैं, एक आधी दिन खा लेंगे तो कुछ दिक्कत नहीं होगी, ऐसा उनको प्रसन्नता होगी। आप फ्रूटी वगैरह दे सकते हैं। तो इस तरह से कुछ चीज़ें दें जिससे वो बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न हो जाएं और आपके लिए मतलब ढेर सारा आशीर्वाद दें वो आपको। अच्छा, ये तो हो गई कि आप कैसे कन्या पूजन कर सकती हैं। अब बात आती है कि जिनको कन्याएं ही नहीं मिलती हैं, वो कन्या पूजन तो करना चाहते हैं पर उनको कन्याएं ही नहीं मिलती। जैसे बड़े-बड़े शहरों में ना ऐसा होता है, कन्या नहीं मिल पाती हैं, तो वे क्या करें। देखिए, अगर आपको कन्या पूजन करना है, कन्याएं नहीं मिल रही हैं, तो सबसे सरल तरीका ये है कि आपके घर के आसपास कोई भी मंदिर हो, माता रानी का या कोई भी मंदिर हो, तो आप वहाँ जाइए, उनके पंडित जी से बात करिए कि किस दिन उस मंदिर में भंडारा वगैरह हो रहा है, किस दिन कन्या पूजन हो रहा है, किस दिन हवन हो रहा है। आप अपने सामर्थ्य के हिसाब से, आप अपनी स्वेच्छा से जितना भी पैसा दान करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। क्योंकि देखिए, अष्टमी नवमी, नवमी तो हवन होता ही है सभी मंदिरों में, तो आप जाइए और उन पंडित को जो है वो आप दान दे सकते हैं जितना भी पैसा आप देना चाहते हैं। क्योंकि नवमी के दिन हर मंदिर में हवन होता है, हर मंदिर में अठवाइन बनती है माता रानी के लिए। पहले माता रानी को भोग प्रसादी चढ़ाई जाती है और फिर उसके बाद कंजकें बैठाई जाती हैं, कन्या भोजन कन्या पूजन कराया जाता है, उसके बाद जो है वो भंडारा प्रारंभ होता है। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं, आप अपने हाथों से खुद स्वयं जो है वो कन्याओं को खिलाना चाहते हैं, तो आप मंदिर जाइए, सुबह सुबह आपको जाना पड़ेगा। अगर आपको वहाँ जितनी भी कन्याएं दिख रही हैं, पाँच सात नौ जितनी भी कन्याएं हैं, तो आप अपने हाथों से उनको भोग प्रसादी जो भी आपको देना है आप दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आप घर में कन्या भोजन करा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। गिफ्ट उपहार के अलावा आपको दक्षिणा भी जो है वो अवश्य देनी है। अगर कन्याओं का मन है कुछ और लेने का तो उस दक्षिणा से जो है वो वो पूरा हो जाएगा, वो ले सकती हैं। कुछ भी कम बेसी होगी तो वो दक्षिणा से पूरी हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप मंदिर में कन्याओं को भोग दे रहे हैं, प्रसाद दे रहे हैं, या आपको जो भी देना है दे रहे हैं, तो आप उसमें दक्षिणा अवश्य रखें। आपको कन्या पूजन में दक्षिणा अवश्य देनी है। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको संपूर्ण जानकारी दे दी है। आशा करती हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। और वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को छोटा सा एक लाइक कर दीजिएगा और अपने ही चैनल को जोर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत जल्द मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक ऋषि शिवाय नमस्तुभ्यम। धन्यवाद दोस्तों।